सब्सक्राइब करने से सोट कुछ चाहँद रएगEंग दो इसके आपको मिल जाएंगे प्लेज कर लिजएगा किसे आपके इसे आपके तो आपके 15 मार्क्स कवर हो जाते हैं तो प्लीज देख लेजेगा तो फर्स्ट एडिंग है इंडुड़क्शन इसमें आप क्या लिखेंगे अगर आपसे पूछा जा हूँ वह सुबू सुबू कौन थे तो भी आपको यहीं मेंसन करना है सुबू वह जाना मैंजिक एक्टर पोईट एंड नॉबलिस्ट सुबू कौन थे एक अदबुत अभिनेता कभी और उपन्यासकार थे आप यहां पे फिल्म डिर्क्टर भी लिख सकते हैं फिल्म डिर्क्टर फिल्म निर्देशक भी थे तो आप चाहो तो इसमें फिल्म डिर्क्टर भी लिख लीजेगा ओके तो जेमनी स्टूडियो में क्या होता था यहाँ पर फिल्म प्रोडक्शन का काम होता था मतलब फिल्में बनती थी यहाँ पर जेमनी स्टूडियो में यह दूसरे नम्मर के विक्ति थे कौन? सुबू वो अपने बॉस के प्रती बहुत ही बाफादा थे इनके वॉस कौन थे भी आपको पता चलेगा कोईशन ना पूछा गया सौड में अलग से उके? सेकिंड हेडिंग इस कॉलिटीज उनके गुड क्या थे? तो अब लेकिंग वो बहुती दयालू और हेल्फुल पर्षन थे मतलब साहता करने वाली वेक्ति थे वो हमेशा खुश रहते थे इस नेचर वोज वेरी लविंग उनका जो बिहेवियर था विभार था बहुती प्यारा था फ्लैटरिंग और हार्ड वर्किंग पर्षन फ्लैटरिंग का बतलब था चापलूसी करने वाल वेक्ति तो इनके अंतर ये भी गुड़ था चापलूसी करने वाला और हार्ड वर्किंग बहुत थे ठीक है कर्षन पर्षन बहुत करते थे तो इस टाइप के वेक्ति थे तो ये इनकी कॉलिटीज हो गए सुबूज वास वाज एसस वासन वाज दा फांडर आप ये ये जानffen थे सैंस्टापक मैं फादर की फ्रेंड थे संबू को अपने वास के बहुत जादा कलोज there सुबू को हमेशा वस के साथ देखा जाता था तो ये आप इसमें लिखती चीनका सुबुज इंपोटेंस इन जैमनी स्टूडियों सुबु की क्या इंपोटेंस थी जैमनी स्टूडियों में तब यह जादा होश्यार तो नहीं थे बहुत ज्यादा चालाग थे यह जिससे वह सभी से आंगे निकल जाते हैं इनका सत्रु कौन था एक आफिस ऑथा जो इनका सत्रु था दा वाइस स्या उस लड़की को ही उसके दुग कारड था इसलिए he did not like him वह लड़का सुबू को पसंद नहीं करता था he was jealous of सुबू वो सुबू से बहुत ज़्यादा जलता था because he was closer to his boss क्योंकि सुबू अपने boss के बहुत ज़्यादा close थे इसलिए वो office वा जो था इनसे जलता था तो अगर आपसे sword question पूछा जाए इनका enemy कौन था तो आपको यही mention करना है क्योंकि sword question में यह पूछा गया है last map conclusion में क्या लग देंगे सुबू was the man who gave a new direction to the Germany studios during its golden years तो सुबू एक वो व्यक्ति थे जिनोंने Germany studio को एक नई दिसा दी थी क्योंकि इनका बहुत important role था film बनाने में during its golden years अपने swordm वर्सों में इनोंने Germany studio को एक नई दिसा दी थी तो ऐसे आप लिखतीजेगा आपको full marks मिल जाएंगे वीडियो अच्छा लगाऊ तो please like share कर दीजेगा मिलते हैं next वीडियो में thank you so much